और आप लोग हैं CADYogi में। फ्रेंड्स, आज हम लोग Solidworks में हुक बनाना सीखेंगे। हुक एक तरह का हैंगर का काम करता है और ये आप देखेंगे बड़ी बड़ी कंपनीज में या फिर आम, कोई भी जो एक तरीके का आ, किसी चीज़ को उठाने के लिए यूज़ किया जाता है, लोहे के किसी भारी भरकम चीज़ को उठाने के लिए यूज़ किया जाता है, तो हुक वहाँ पे लगाया जाता है। मैं आपको ड्राइंग दिखा देता हूँ एक बार, इस टाइप से कुछ हुक होता है। तो आज हम लोग इसको बहुत ही सिंपल तरीके से Sweep Command का यूज करके इसको बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने एक न्यू फाइल ले ली यहाँ से और इसको सेव कर लेता हूँ डेस्कटॉप पे हुक नाम से। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए सिंपल तरीका क्या करना है आपको, सबसे पहले जो भी इसके सेंटर लाइन दिख रही है इस सेंटर लाइन को ड्रॉ करना है और उसके बाद आपको इसमें एक प्लेन के थ्रू यहाँ पे शिफ्ट कमांड को चलाना है और यहाँ पे एक रेडियस लगाना है। तीन से चार चीज़ें करनी है, बहुत सिंपल तरीका है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आर सिक्सटी का एक आर सिक्सटी का एक हम रेडियस बना लेते हैं। मैं स्केच लेता हूँ फ्रंट प्लेन पे एंड यहाँ पे मैं इसको 120 कर देता हूँ क्योंकि 60 का रेडियस है तो 120 का डायामीटर हो गया। ओके कर दिया मैंने। और इसके सेंटर से एक लाइन ड्रॉ करता हूँ ऊपर तक का, को सीधे वर्टिकल कर लेते हैं। और जैसा कि देख रहे हैं आप, यहाँ पे इसके सेंटर से 100 एम एम ऊपर तक एक लाइन इसको टच करते हुए आ रही है स्ट्रेट पोजीशन से, तो इसको हम 100 एम एम की डायमेंशन दे देते हैं सेंटर से। 100 एम एम की डायमेंशन मैंने ये दे दी। इसके बाद एक यहाँ पे रेडियस भी लगा लेते हैं हम लोग। ड्राइंग में ये रेडियस है 30 का और 50 एम एम इसका सेंटर है इस मेन सेंटर से। 30 एम एम का ये रेडियस हो गया, 30 इंटू टू तो 60 का डायामीटर हो गया। एंड इसके सेंटर से इसका सेंटर का डिस्टेंस हो गया 50 एम एम। एंड now हम इसको यहाँ से और इस पॉइंट को दोनों को टेंजेंट कर देते हैं और स्केप करता हूँ मैं। ये करने के बाद एक डायमेंशन दी है, आप देखेंगे 21.5, मतलब इस हुक का एंड 21.5 पे ख़त्म करना है, जहाँ से ये दोनों सेंटर पॉइंट दोनों टेंजेंट पॉइंट मिल रहे हैं, इसके पॉइंट से लास्ट पॉइंट 21.5 का रखना है। ये भी कर लेते हैं।
नॉर्मल एक डायमेंशन इसको लाइन खींच देते हैं, ड्रॉ करते हैं और इसको हम इसको सेंटर से आउट कर देते हैं, ट्रिम कर देते हैं और इसको भी ट्रिम कर देते हैं। अब हम इसका जो भी पॉइंट है, ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस 21.5 हम दे देते हैं। इसको आप देने की जरूरत भी नहीं, इसको हटा सकते हैं और नॉर्मल। अब इसको आप यहाँ से, वो तो रेफरेंस लाइन थी हमारी, इसको ड्रा कर डिस्टेंस को डिलीट कर देते हैं और इसका दूसरा दूसरा इसको ये शायद ये फिक्स नहीं है तो इसका सेंटर फिक्स नहीं है, इसको और इसको दोनों को हम वर्टिकल कर देते हैं तो ये फिक्स हो गया। और यहाँ पे भी एक ट्रिम करेंगे, ट्रिम करने से लाइन ब्लू हो जाएगी, तो नॉर्मल इसको इसका सेंटर दोनों का कॉन्स्टेंट कर देते हैं। यहाँ पे भी एक रेडियस है, ये रेडियस है ट्वेंटी का, तो ये हम ट्वेंटी का रेडियस दे देते हैं यहाँ पे। दोनों के बीच के सेंटर, दोनों के बीच में ट्वेंटी का रेडियस दे दिया हमने। ये हमारा ये सेंटर लाइन जो है पूरा ड्रॉ हो गया है, देख रहे हैं। ट्वेंटी फाइव का डायमीटर से हमको इसे अब शिफ्ट कराना है, तो ट्वेंटी फाइव का डायमीटर हम कहाँ बनाएंगे, इसके टॉप पे बनाएंगे। इसके लिए हमें एक प्लेन बनाना पड़ेगा। फ्यूचर में जाएंगे, प्लेन को क्लिक करेंगे और फर्स्ट पॉइंट मांगता है ये, हमने इस पॉइंट ले लिया। अब सेकंड पॉइंट ले मांगेगा ये, सेकंड पॉइंट में आप इस लाइन को क्लिक करिए, ये इसके परपेंडिकुलर यहाँ पे प्लेन बन जाएगा। इस प्लेन पे आपको एक स्केच बनाना है और इसको नॉर्मल टू करके इस प्लेन पे ही हमको एक डायमीटर बनाना है, इसका साइज होगा twenty five M M, twenty five M M ये हो गया और इसको एग्जिट कर देना है, इसको हाइड कर देते हैं। अब हम इसको स्वीप कमांड फीचर में आती है, शिफ्ट बॉक्स को क्लिक करेंगे और जो भी प्रोफाइल है उस प्रोफाइल को क्लिक करते हैं। और दूसरी है ये बोल रहा है कि यहाँ पे एक गाइड प्रोफाइल चाहिए, जो पाथ चाहिए, तो पाथ हमारा ये रहा और ये स्वीप लग गया। सिंपल है, ओके कर देते हैं। इतना काम हमारा हो गया, नाइन्टी परसेंट काम हमारा हो चुका है। बस हमें एक रेडियस लगाना है यहाँ पे, ये कोनिक कोनिकल रेडियस होता है, तो ये आर टेन का बनेगा और पॉइंट जीरो फाइव का कोनिकल लगेगा, पॉइंट जीरो फाइव का इसका ये आर एच ओ होगा जो है। तो हम इसको बनाते हैं, रेडियस को क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें इस एच को क्लिक करना है और ये सिमेट्रिक की जगह सॉरी यहाँ कोनिक आर एच हो गया point zero five and ten और टेन का ये हमारा लग गया। देख रहे हैं पॉइंट जीरो फाइव और ये टेन का हमने वैल्यू कर दिया, ये आर एच हमारा लग गया, कोनिकल रेडियस बोलेंगे इसको। बहुत सिंपल है, देख रहे हैं बिल्कुल बहुत सही बना है ये और प्रॉपर इस डायमेंशन को ही फॉलो कर रहा है। तो ये हमारा हुक बन गया। इसी तरीके से नॉर्मल आप Sweep Command का यूज करके आप किसी भी इस तरीके की प्रोफाइल को बना सकते हैं, हुक को बना सकते हैं और बहुत सिंपल है ये। देखा आपने दो से तीन कमांड के अंदर ये बन गया। तो इसका यूज क्या है कि इसको हम सीधे किसी भी कोई भी चीज़ को हमको हैंगर करना है, उठाना है तो इसके थ्रू हम इसको आ, इससे करके ऐसे करके उठा लेते हैं। किसी भी चीज़ पे असेंबल करके, किसी मशीन पे या फिर किसी भी तरीके की एक जो आजकल तो गाड़ी वो होती हैं जिससे हम भारी भरकम सामान उठाते हैं गाड़ियों से, तो उससे भी हम हाइड्रा से उठा सकते हैं। इस टाइप का हम ये हुक बनाएंगे तो बहुत सिंपल है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इसी तरीके के अच्छी अच्छी चीज़ आपके लिए लाते रहेंगे जानकारी की। कोई भी आप लोग को डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, कुछ नया आपको देखना हो सीखना हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर क्लिक करिए एंड पूछिए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए एंड video अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड से शेयर करिए एंड लाइक ज़रूर करें। नेक्स्ट video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।